हेलो एंड welcome दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि Poco M4 Pro mobile का hotspot on करने के बाद दूसरे mobile में यहाँ पे wifi नहीं दिखा रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने hotspot on कर दिया है, लेकिन दूसरे mobile में यहाँ पे wifi सिग्नल नहीं दिखा रहा है इस mobile का। तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए आपको सिंपली यहाँ पे आपके पोको mobile के सेटिंग में जाना है। पोको mobile के सेटिंग में जाने के बाद आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पे नीचे पोर्टेबल hotspot दिखाई देगा, आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दूसरे नंबर पे आपको यहाँ पे सेटअप पोर्टेबल hotspot दिखाई देगा, आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट एपी बैंड दिखाई देगा, आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देना है और इसे 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसे आपको सिंपली 2.4 गीगाहर्ट्ज़ कर देना है और ऊपर यहाँ पे सेव के बटन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।